हेलो स्टूडेंट्स, अभी मैं अपने गांव में हूं तो सोचा कुछ पढ़ा दूं आप सबको। Monocot डाइकॉट का नाम आप लोग सुने हैं। तो एंजियोस्पर्मिक प्लांट दो तरह के होते हैं, एक monocot और एक डाइकॉट। ऐसा प्लांट जिसके बीज में एक बीज पत्र पाया जाता है उसको monocot कहते हैं, और ऐसा प्लांट जिसके बीज में दो बीज पत्र यानी दो कॉटिलेडन पाया जाता है उसको हम डाइकॉट कहते हैं। आइए डायरेक्टली प्लांट को देखते हुए रियल लाइफ एग्जांपल के साथ इस कंसेप्ट को सीखते और समझते हैं। जैसा कि इस प्लांट को तो आप सब लोग पहचानते होंगे, यह हिबिस्कस है जिसको हम लोग चाइना रोज या अड़हुल बोलते हैं। ये एक डाइकॉट प्लांट है और इसके पत्तियों को जब आप ध्यान से देखेंगे तो इसके अंदर जो वेनेशन दिखाई देगा आपको वो रेटिकुलेट वेनेशन दिखाई देगा, यानी इसकी सारी नसें जालनुमा संरचना का निर्माण कर रही है। बहुत अच्छे से आपको पीछे से दिखाई देगा, पूरा जालनुमा इसका वेन है। वहीं आप कद्दू का पौधा देखें, उसके पत्तियों को भी जब देखेंगे आप तो उसी तरह की नसें आपको दिखाई देगी, पूरा जालनुमा संरचना का निर्माण करती है। और ऐसा अगर वेनेशन दिखाई दे किसी भी पत्तियों में तो आप समझ लीजिए कि वो डाइकॉट प्लांट है। यहीं बगल में देखिए लेमन ग्रास दिख रहा है, तो इसके अंदर आपको पैरेलल वेनेशन दिखाई देगा, यानी इसकी सारी नसें एक दूसरे के समानांतर स्थित है और पैरेलल होने की वजह से ये monocot प्लांट कहलाता है, क्योंकि monocot प्लांट के अंदर पैरेलल वेनेशन दिखाई देता है। बीच वाला मेन है और उसके बगल में पतला पतला ढेर सारा पैरेलल वेन देखने को मिल रहा है। वहीं जब आप केला को देखते हैं, ये monocot प्लांट है जिसमें पैरेलल वेनेशन दिखाई देता है। अभी आपको जूम करके दिखाते हैं। बनाना में तो ये चीजें साफ साफ दिखाई देती है दूर से ही कि पैरेलल वेनेशन इसमें किस तरह से है। ये एक स्पाइडर प्लांट का लीफ है। जब पैरेलल वेनेशन वाले पत्तियों को आप तोड़ेंगे ना तो ये बीच से जब आप इसको फाड़ना स्टार्ट करेंगे तो एक सीधी रेखा में ये फटता चला जाएगा। इसका मतलब इसका वेन बिल्कुल पैरेलल था। दो भाग में देखिए फट गया। डाइकॉट प्लांट के सैकड़ों एग्जांपल हैं जो आप जानते भी हैं। चलिए फटाफट आपको दिखाते हैं। आम, अमरूद, जामुन, मनी प्लांट्स, कद्दू, झींगा, साग, गुलाब, तुलसी और हाँ monocot के भी कई सारे प्लांट हैं जिसको बच्चे पहचानते नहीं है। ये सभी घास monocot हैं। केला, जितने भी धान, गेहूं और मकई के फसल हैं ये सारे monocot होते हैं। इसी तरह के बायोलॉजी के कॉन्सेप्ट को देखने के लिए अभी फॉलो करें BIOLOGY Wings.